Hello students, welcome once again. Students, आज की वीडियो में जैसा कि आप देख रहे हैं, हम स्टडी कर रहे हैं chapter number five footprints without feet और ये चैप्टर रिलेटेड है क्लास टेंथ की सप्लीमेंट्री बुक से। Footprints without feet chapter के राइटर हैं एच जी वेल्स और एच जी वेल्स ने ये एक नॉवेल लिखा है footprints without feet और आज हम उस नॉवेल में से एक छोटा सा पार्ट, एक छोटी सी कहानी रीड कर रहे हैं और इस कहानी को हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ समझेंगे। The two boys started in surprise. दो लड़कों ने आश्चर्य में शुरू किया पीछा करना at the fresh muddy imprints, अभी अभी कीचड़ से बने हुए निशानों को, of a pair of bare feet, नंगे पैरों के वो निशान थे। अभी अभी उनके सामने नंगे पैरों के निशान छपते जा रहे थे कीचड़ के और वे उनको देख रहे थे। What was a barefooted man doing on the steps of a house? एक नंगे पैरों वाला व्यक्ति क्या कर रहा था एक घर के स्टेप्स पर? स्टेप्स मीन्स इस तरह से जो दो तीन सीढ़ियां घर के अंदर जाने के लिए बनी होती हैं। In the middle of London, London शहर के बीचों बीच। And where was the man? और वह व्यक्ति कहाँ था जिसके पैरों के निशान तो दिखाई दे रहे थे लेकिन वो व्यक्ति दिखाई नहीं दे रहा था। एज दे गेज्ड, जैसे ही वो घूर रहे थे आश्चर्य में, a remarkable sight met their eyes, एक अद्भुत दृश्य उनकी आंखों ने देखा। एक रिमार्केबल, एक डिफरेंट सा दृश्य उन्होंने देखा। A fresh footmark appeared from nowhere, एक और निशान दिखाई दिया, नोवेयर कहीं से भी नहीं, मतलब अचानक से पैर तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है और अचानक से एक निशान और बन गया। फर्दर फुटप्रिंट्स फॉलोड, और एक के बाद एक फुटप्रिंट्स आगे बढ़ते गए, one after another. Descending the steps, descending means उतरना, सीढ़ियों से स्टेप से उतरते हुए, एंड प्रोग्रेसिंग, और आगे बढ़ते जा रहे थे, down the street. The boys followed fascinated until the muddy impressions became fainter and fainter. Boys ने पीछा किया आश्चर्य से, फैसिनेटेड अट्रैक्ट होते हुए, जब तक कि वे कीचड़ वाले निशान और हल्के और हल्के नहीं हो गए। फेंटर मीन्स और हल्के होते चले जाए ना। एंड एट लास्ट, और आखिर में, डिसअपियर्ड ऑल टुगेदर, वे सभी अदृश्य हो गए। The explanation of the mystery was really simple enough.
इस रहस्य की, मिस्ट्री की एक्सप्लेनेशन वास्तव में बहुत ही सिंपल थी। The bewildered बॉयज, आश्चर्य से भरे हुए लड़के, हैड बीन फॉलोइंग अ साइंटिस्ट, पीछा कर रहे थे एक साइंटिस्ट का, who had just discovered how to make the human body transparent, जिसने अभी अभी डिस्कवर की थी, खोज की थी एक दवाई की, कैसे ह्यूमन बॉडी को ट्रांसपेरेंट, पारदर्शी बनाया जाए। Griffin the scientist had carried out experiment after experiment. Griffin इस वैज्ञानिक का नाम है, साइंटिस्ट का, और इसने एक के बाद एक बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए टू प्रूव दैट, ये सिद्ध करने के लिए that human body could become invisible, मनुष्य का शरीर भी इनविजिबल, अदृश्य हो सकता है। Finally he swallowed certain rare drug, आखिर में उसने वो सारी दवाई स्वैलोड, निगल ली, सारी दवाई खा गया। And his body became as transparent as a sheet of glass, और उसका शरीर इतना पारदर्शी, ट्रांसपेरेंट हो गया जैसे कि कांच का टुकड़ा हो, ग्लास, कांच की शीट हो। Though it also remained as solid as glass, लेकिन फिर भी यह उतनी ही सॉलिड भी थी उसकी बॉडी जितना कि ग्लास होता है। जैसे ग्लास दिखाई नहीं देता लेकिन हम उससे टकराएं तो हमें चोट लगती है। Brilliant scientist though he was, बहुत ही बढ़िया होशियार साइंटिस्ट था। Griffin was rather a lawless person, लेकिन Griffin एक कानून के खिलाफ चलने वाला व्यक्ति था जो कानून को नहीं मानता था, एक दुष्ट व्यक्ति था। His landlord disliked him, मकान मालिक उसे पसंद नहीं करता था। And tried to eject him, eject means बाहर निकालना, कोशिश करता था उसका मकान मालिक कि वो उसे अपने मकान से बाहर निकाल सके। In revenge Griffin set fire to the house, और बदले में Griffin ने उसके घर में आग लगा दी। To get away without being seen, और क्योंकि वो पकड़ा ना जाए ऐसा करने के लिए he had to remove his clothes, उसे अपने कपड़े उतारने पड़े। दस इस प्रकार it was that he became a homeless wanderer, इस प्रकार वह बन गया था बिना घर वाला, होमलेस जिसके पास कोई घर नहीं था, वेंडरर इधर उधर भटकने वाला, विदाउट क्लोथ्स कपड़ों के बिना, विदाउट मनी पैसे के बिना, एंड क्वाइट इनविजिबल बिल्कुल अदृश्य। Until he happened to step in some mud, जब तक कि वह किसी वजह से कीचड़ में उसके पैर चले गए, and left footprint as he walked, और अब जहां भी वो जा रहा था अपने footprint वहाँ पर छोड़ता जा रहा था। He escaped easily enough, वह आसानी से बच गया फ्रॉम द बॉयज, लड़कों से, who followed his footprint in London, जो लंदन में उसके footprint का पीछा कर रहे थे। But his adventures were by no means over, लेकिन उसके काम अभी खत्म नहीं हुए। He had chosen a bad time of the year, उसने वर्ष का सबसे बुरा समय चुना था। To wander about London without clothes, London में बिना कपड़ों के इधर उधर घूमने के लिए। वेंडर मीन्स इधर उधर भटकना। इट वॉज मिड विंटर, सर्दियों का मिड चल रहा था, बहुत भरी सर्दियाँ थी। The air was bitterly cold, हवा बहुत ज्यादा ठंडी थी। And he could not do without clothes, और वो कपड़ों के बिना नहीं रह सकता था। Instead of walking about the streets, गली में इधर उधर घूमने की बजाय, he decided to slip into a big London store for warmth. उसने डिसाइड किया वो एक लंदन के बड़े से स्टोर में गर्मी पाने के लिए चला जाएगा। क्लोजिंग टाइम अराइव्ड, और जैसे ही उस स्टोर को, लंदन स्टोर को बंद करने का समय आया, and as soon as the doors were shut, और जैसे ही दरवाजे बंद हुए, Griffin was able to give himself the pleasure of clothing. Griffin ने अपने आप को कपड़े पहनने की खुशी प्रोवाइड करा दी। And feeding himself without regard to expense, और अपने आप को खाना भी खिलाया बिना कुछ खर्चा किए। उसने स्टोर का सामान यूज करना शुरू कर दिया। ही ब्रोक ओपन बॉक्सेस, उसने बॉक्स खोल डाले, एंड रैपर्स, रैपर्स भी हटा दिए, and fitted himself out with warm clothes, और अपने आप को गर्म कपड़ों में फिट कर लिया। सून, जल्दी ही, विद शूज, जूते पहन लिए, an overcoat and a wide brimmed hat, और एक चौड़ी सी हैट पहन ली। He became a fully dressed and visible person, और वह पूरी तरह से कपड़े पहने हुए विजिबल, दिखाई देने वाला व्यक्ति बन गया। In the kitchen of the restaurant, restaurant के किचन में he found cold meat and coffee and he followed up the meal with sweets and wine taken from the grocery store. Grocery store से उसने स्वीट्स भी खाई, मील जो भी उसको पसंद था वो सब खाया, और कॉफ़ी, कोल्ड मीट ये सब उसने वहाँ इंजॉय किया। Finally he settled down to sleep on a pile of quilt, और फाइनली वह क्विल्ट, रजाइयों के एक पाइल ढेर पर सो गया। If only Griffin had managed to wake up in good time, all might have been well. अगर Griffin ने मैनेज कर लिया होता कि वो सही समय पर, गुड टाइम, एक सही समय पर, ठीक समय पर जाग जाता, तो all might have been well, सब कुछ ठीक रहता। एज इट वॉज, जैसा कि हुआ, He did not wake up वो ठीक समय पर नहीं जागा until the assistants were already arriving next morning और अगली सुबह पहले ही असिस्टेंट वहाँ पर आ पहुँचे थे। वो उठ भी नहीं पाया और असिस्टेंट उस दुकान में आ चुके थे। When he saw a couple of them approaching और जब उसने दो लोगों को couple couple means two people दो लोगों को उसकी तरफ़ अप्रोचिंग आगे आते हुए देखा ही पैनिक्ड वह डर गया पैनिक डर जाना एंड बिगेन टू रन भागने लगा। दे नेचुरली गेव चेज और अब स्वाभाविक रूप से उन्हें पीछा तो करना ही था चेज मीन्स पीछा करना। In the end he was able to escape और आखिर में वह बच सका only by quickly taking off his newly found clothes केवल अपने नए प्राप्त किए हुए कपड़ों को उतार कर। So once more he found himself invisible but naked in the chill January air और एक बार फिर उसने अपने आप को इनविजिबल कर लिया, लेकिन बिना कपड़ों के ठंडी जनवरी की हवा में। This time he decided to try the stock of a theatrical company in the hope of finding not only clothes but also something that would hide the empty space above his shoulder. इस बार उसने डिसाइड किया कि वो कोशिश करेगा थिएटर कंपनी के स्टॉक के थिएटर कंपनी के स्टॉक को। थिएटर कंपनी होती है, वहाँ पर तरह तरह की ड्रेस होती है और मेकअप का भी सामान मिलता है। तो इस उम्मीद में कि वहाँ केवल कपड़े ही नहीं बट ऑल्सो समथिंग कुछ ऐसी चीज़ भी मिल सकती है that would hide the empty space जो उसके खाली चेहरे के एरिया को भर सकती थी अबव हिज शोल्डर उसके कंधों से ऊपर। तो इसीलिए वो थिएटर कंपनी की तरफ़ चल दिया। Shivering with cold he hurried to Drury Lane और शिवरिंग कांपते हुए ठंड से वो जल्दी से ड्रूरे लेन की तरफ़ चल दिया। The centre of the theatre world और ये ड्रूरे लेन थिएटर की जगह का सेंटर था। सबसे ज़्यादा थिएटर बने हुए थे, वहाँ के सामान अवेलेबल थे ड्रूरे लेन में। He soon found a suitable shop जल्दी ही उसे एक अच्छी दुकान मिल गई। He made his way invisible उसने अपना रास्ता बनाया अदृश्य रूप से। अप स्टेयर्स सीढ़ियों पर ऊपर गया and came out a little later और थोड़ी देर बाद बाहर आया। Wearing bandages round his forehead उसने अपने चेहरे के चारों तरफ़ पट्टियाँ बांधी हुई थी, पट्टियाँ पहनी हुई थी। डार्क ग्लासेस काले चश्मे लगा लिए। फॉल्स नोज़ नकली नाक बिग बुशी साइड विस्कर्स बड़ी बड़ी मूछें। साइड विस्कर्स का मतलब है जो बड़ी बड़ी मूछें साइड में होती हैं, बहुत लंबी, वो वाली मूछें उसने लगा ली। एंड अ लार्ज हैट और एक बड़ी सी हैट पहन ली। To escape without being seen बिना देखे वो वहाँ से भाग सके एस्केप कर सके he callously attack the shopkeeper from behind उसने पीछे से दुकानदार पर बहुत ज़ोर से अटैक किया। After which he robbed him इसके बाद उसने उसे लूट लिया। Of all the money he could find जितना भी पैसा उसे मिल सकता था। Eager to get away from crowded London उसका मन था कि बस मैं इस भीड़ भाड़ वाले लंदन से चला जाऊँ। ही टुक अ ट्रेन उसने एक ट्रेन ले ली। उसने एक ट्रेन पकड़ ली to the village of Iping Iping गाँव के लिए। तो अब लंदन से Griffin कहाँ जा रहा है? Village of Iping where he booked two rooms at the local inn जहाँ पर उसने एक लोकल सराय में, धर्मशाला में दो कमरे बुक कराए। The arrival of a stranger at an inn in the winter was in any case an unusual event लेकिन एक अजनबी का उस गाँव की उस धर्मशाला में सर्दियों में आना बहुत ही अलग बात थी, बहुत ही अनयूजुअल था, कॉमन नहीं था, कुछ अनोखा सा लग रहा था। A stranger of such uncommon appearance एक अजनबी, वो भी इतनी असाधारण तरीके से दिखाई देने वाला अनकॉमन अपीयरेंस था। सेट ऑल टंग्स वेगिंग अब इसी बात ने सभी की जबान को कुछ ना कुछ कहने का मौका दे दिया था कि ये कौन है, कहाँ से आया है, कैसे कपड़े पहनता है, कैसा दिखाई देता है। टंग्स वेगिंग का मतलब है सब लोग उसके बारे में बातें करने लगे। Mrs Hall the landlord's wife जमींदार की जो पत्नी थी Mrs Hall made every effort to be friendly उसने पूरी कोशिश करी उसके साथ फ्रेंडली होने की। But Griffin had no desire to talk लेकिन Griffin की कोई इच्छा नहीं थी उससे बात करने की and told her my reason for coming to Iping is a desire for solitude Griffin ने मिसेज हॉल को बताया कि मेरा आईपिंग आने का कारण है कि मैं अकेले रहना चाहता हूँ। I do not wish to be disturbed in my work मैं नहीं चाहता कि कोई भी मेरे काम में मुझे डिस्टर्ब करे। Besides an accident has affected my face और इसके अलावा मैं आपको बता दूँ कि एक एक्सीडेंट की वजह से मेरा चेहरा अफेक्ट प्रभावित हो गया है।
Satisfied that her guest was an eccentric scientist अब मिसेस हॉल को सेटिस्फेक्शन हो गया कि उनका जो गेस्ट है वो एक सनकी वैज्ञानिक है। एक्सेंट्रिक मतलब सनकी साइंटिस्ट है। And in the view of the fact that he had paid her in advance और सबसे बड़ी बात यह थी कि उसने उन्हें एडवांस पैसा जमा कराया था। Mrs Hall was prepared to excuse his strange habits and irritable temper. Mrs Hall तैयार थी माफ़ करने के लिए उसके उसकी स्ट्रेंज हैबिट्स को और इरिटेबल बार बार चिड़चिड़े स्वभाव को। तो मिसेस हॉल उसकी बात का बुरा नहीं मानती थी। But the stolen money did not last long लेकिन चोरी का पैसा ज़्यादा दिन नहीं टिका। And presently Griffin had to admit that और आज Griffin को स्वीकार करना पड़ा that he had no more ready cash उसके पास अब रेडी कैश नगद पैसा नहीं था। ही प्रिटेंडेड उसने बहाना बनाया however that he was expecting a cheque to arrive at any moment कि किसी भी पल उसका एक चेक आने वाला है। शॉर्टली आफ्टरवर्ड्स कुछ ही समय बाद अ क्यूरियस एपिसोड अकर्ड एक उत्सुकता भरा एपिसोड घटित हुआ। ऑकर्ड मतलब हैपन्ड कोई घटना घटित होना, कोई सिचुएशन कोई एक्सीडेंट होना। Occurred very early in the morning सुबह सुबह बहुत जल्दी a clergyman and his wife were awakened clergyman और उसकी पत्नी जाग गए by noises in the study क्योंकि उन्हें अपने स्टडी रूम में कुछ शोर सुनाई दिया। क्रीपिंग डाउन स्टेयर्स धीरे धीरे वो अपनी सीढ़ियों पर नीचे आए। They heard the chink of money उन्हें आवाज़ सुनाई दी, खनक सुनाई दी पैसे की being taken from the clergyman's desk जो क्लर्जी मैन की डेस्क में से निकाला जा रहा था। विदाउट मेकिंग एनी नॉइस बिना कुछ शोर किए and with a poker grasped firmly in his hand poker होता है जिससे आग, सर्दियों में हम आग लगाते हैं जिस जगह पर तो उस आग को ठीक करने के लिए एक पोकर होता है जस्ट लाइक चिमटा या एक लंबी सी रॉड लोहे की। तो उसको लेकर हाथ में अच्छी तरह से पकड़कर clergyman flung open the door. Clergyman ने दरवाज़ा पूरा का पूरा झटके से फ्लंग ओपन कर दिया। सरेंडर और बोला, surrender. Then to his amazement he realise that तब उसे आश्चर्य हुआ, उसने रियलाइज़ किया that the room appear to be empty कमरा तो खाली लग रहा है। He and his wife looked under the desk उसने और उसकी पत्नी ने डेस्क के नीचे देखा एंड बिहाइंड द कर्टेन्स पर्दों के पीछे देखा and even up the chimney chimney में ऊपर देखा there was not a sign of anybody किसी का भी कोई निशान नहीं था।
Yet the desk had been opened, लेकिन फिर भी डेस्क खुली हुई थी। And the housekeeping money was missing, घर में रखा जाने वाला पैसा गायब था। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अफेयर, बहुत ही असाधारण घटना है ये, सिंपल सी बात नहीं है। The clergyman kept saying for the rest of the day, सारा दिन क्लर्जी मैन यही कहता रहा कि बड़ी असाधारण घटना थी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अफेयर था। But it was not as extraordinary as the behaviour of Mrs Hall's furniture a little later that morning. लेकिन यह उतना भी असाधारण नहीं था, इससे भी ज्यादा असाधारण था मिसेज हॉल के फर्नीचर का बिहेवियर उसी सुबह थोड़ी देर बाद। थोड़ी देर बाद क्या हुआ? The landlord and his wife were up very early. Landlord और उसकी पत्नी भी बहुत जल्दी उठ गए थे। एंड वर सरप्राइज्ड, और सरप्राइज थे to see the scientist door wide open, कि साइंटिस्ट के रूम का दरवाजा पूरा खुला हुआ है। Usually it was shut and locked, अक्सर तो वह लॉक रहता था या बंद रहता था। And he was furious if any entered his room, वह गुस्सा हो जाता था, फ्यूरियस क्रोधित हो जाता था अगर कोई उसके कमरे में एंटर कर जाता था। The opportunity seemed too good to be missed, और ये अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी थी कि इसे मिस नहीं करना चाहिए। They peeped round the door, उन्होंने दरवाजे में से अंदर झांका। सॉ नोबडी, कोई भी दिखाई नहीं दिया। एंड डिसाइडेड टू इन्वेस्टिगेट, और छानबीन करने का डिसीजन लिया। The bed clothes were cold, बिस्तर बिल्कुल ठंडा था। शोइंग दैट, जो ये दिखाता था कि scientist must have been up for some time, कि साइंटिस्ट बिस्तर में काफी समय से नहीं है। द स्ट्रेंजर स्टिल, और अभी भी अजनबी था। The clothes and bandages that he always wore, जो कपड़े और बैंडेजेस वो हमेशा पहनता था, were lying about the room, कमरे में पड़े हुए थे। ऑल ऑफ अ सडन, अचानक से, Mrs Hall heard a sniff, Mrs Hall ने एक छींक की आवाज सुनी क्लोज टू हर ईयर, अपने कान के पास। अ मोमेंट लेटर, एक पल बाद, the hat on the bed post leapt up. Bed post, bed के सिरहाने पर एक हैट रखी थी जो अचानक उड़ने लगी। And dashed itself into her face, और मिसेज हॉल के चेहरे के ऊपर आकर पड़ी। Then the bedroom chair became alive, उसके बाद बेडरूम में रखी चेयर जिंदा हो गई। स्प्रिंगिंग इनटू द एयर, हवा में लहराने लगी। It charged straight at her, और मिसेज हॉल पर उस चेयर ने आक्रमण कर दिया। चार्ज मतलब अटैक करना। लेग्स फॉरमोस्ट, चेयर की लेग भी मिसेज हॉल के ठीक सामने थी।
As she and her husband turned away in terror, और जैसे ही मिसेज हॉल और उसके हस्बैंड डर के कारण मुड़े, the extraordinary chair pushed them both out of the room, तो उस अनोखी चेयर ने उन दोनों को कमरे से बाहर निकाल दिया। And then appeared to slam and lock the door after them, और फिर वो दरवाजा अचानक से बंद हो गया। Mrs Hall almost fell down the stairs in hysterics. Mrs Hall लगभग सीढ़ियों पर गिर ही गई थी। She was convinced, उन्हें पक्का यकीन हो गया था, that the room was haunted by spirit, कि इस कमरे में जरूर आत्मा है। And that the stranger had somehow caused these to enter into her furniture, और किसी तरह से अजनबी तरीके से ये आत्मा उसके फर्नीचर में घुस गई थी। My poor mother used to sit in that chair, she moaned. अब वह रोने लगी कि मेरी प्यारी माँ, मेरी बेचारी माँ उस चेयर में बैठा करती थी। To think it should rise up against me now, और अब देखो ये मेरे ऊपर आकर अटैक कर रही है। The feeling among the neighbours was that the trouble was caused by witchcraft. पड़ोसियों का कहना था कि भाई ये किसी चुड़ैल का काम है, ये परेशानी का कारण विचक्राफ्ट, किसी बुरी आत्मा का है। बट विचक्राफ्ट और नॉट, लेकिन कोई चुड़ैल थी या नहीं। When news of the burglar at the clergyman's home became known, क्योंकि ये खबर आई कि बर्गलरी, एक चोरी हुई है क्लर्जीमैन के घर पर। The strange scientist was strongly suspected, और वह अजनबी वैज्ञानिक, उस पर सबसे ज्यादा शक किया जा रहा था, of having had a hand in it, कि उसका हाथ है इस चोरी में। सस्पिशन ग्रू इवन स्ट्रॉन्गर, और ये शक, सस्पिशन मीन्स शक, ग्रू बढ़ गया और ज्यादा, when he suddenly produced some ready cash, जब उसने अचानक नगद पैसा दिया, जमा कराया। दो ही हैड एडमिटेड, जबकि उसने स्वीकार किया था, not long before that he had no money, बहुत लंबे समय पहले नहीं, अभी अभी उसने स्वीकार किया था कि उसके पास पैसा नहीं था। The village constable was secretly sent for, किसी ने चुपके से गाँव के कांस्टेबल को भेज दिया। Instead of waiting for the constable, और कांस्टेबल के इंतजार के बिना ही Mrs Hall went to the scientist, Mrs Hall वैज्ञानिक के पास गई, who had somehow mysteriously appeared from his empty bedroom, जो रहस्यमय तरीके से मिस्टीरियसली अपने खाली कमरे में से निकलकर आया।
I want to know what you have been doing in my chair upstairs. मैं जानना चाहती हूँ कि तुम ऊपर मेरी चेयर के साथ क्या कर रहे थे। She demanded, उसने पूछा। And I want to know how it is you came out of an empty room. और मैं ये भी जानना चाहती हूँ कि तुम एक खाली कमरे में से कैसे आ गए। And how you entered a locked room. और एक ताला लगे हुए बंद कमरे में कैसे एंटर कर गए। The scientist was always quick tempered. वो साइंटिस्ट जल्दी ही नाराज हो जाया करता था। But now he became furious. लेकिन इस बार तो वह और ज्यादा क्रोधित, फ्यूरियस हो गया। You don't understand who or what I am, he shouted. वो चिल्लाया कि तुम्हें समझ नहीं आता मैं कौन हूँ और क्या हूँ। वेरी वेल, ठीक है, I will show you. Suddenly he threw off bandages. अचानक उसने पट्टियाँ फेंक दी, विस्कर्स मूछे फेंक दी, स्पेक्टिकल्स चश्मा फेंक दिया, एंड इवन नोज नाक भी फेंक दी। It took him only a minute to do this. उसे केवल एक मिनट लगा ये करने में। The horrified people in the bar found themselves staring at the headless man. बार में जितने भी लोग खड़े थे वो डर गए। उन्होंने देखा कि हम एक हेडलेस मैन, बिना सिर के व्यक्ति को देख रहे हैं, घूर रहे थे वो उसे। मिस्टर जेफर्स द कांस्टेबल. अब ये मिस्टर जेफर कौन है? कांस्टेबल का नाम है मिस्टर जेफर। नाउ अराइव्ड, अब वो आ गया। And was quite surprised to find that, और वह और वह बहुत सरप्राइज हो रहा था ये देखकर that he had to arrest a man without a head, कि उसे एक ऐसे आदमी को अरेस्ट करना था जिसके सिर नहीं था। But Zephyr was not easily prevented from doing his duty. लेकिन जेफर आसानी से अपना काम करने से रुक नहीं सकता था। वो अपना काम करने आया था तो वो उस आदमी को अरेस्ट करेगा ही। If a magistrate warrant ordered a person's arrest, अगर एक मजिस्ट्रेट ने वारंट जारी किया है किसी आदमी को अरेस्ट करने का, then that person had to be arrested with or without his head. There followed a remarkable scene, और अब एक बहुत ही रिमार्केबल, बहुत ही इंपॉर्टेंट सीन होने वाला था। As the policeman tried to get hold of a man, जैसे ही वो पुलिसमैन उस आदमी को पकड़ना चाहता था, कोशिश करता था, who was becoming more and more invisible, जो और ज्यादा और ज्यादा अदृश्य होता जा रहा था। As he threw off one garment after another, क्योंकि वह एक के बाद एक अपने कपड़े निकालता जा रहा था। Finally a shirt flew into the air, आखिर में एक कमीज हवा में उड़ी। And the constable found himself struggling with someone, और कांस्टेबल ने पाया कि वह स्ट्रगल कर रहा है किसी ऐसे व्यक्ति के साथ, he could not see at all, जिसे वो बिल्कुल भी नहीं देख सकता।
Some people tried to help him कुछ लोगों ने मदद करने की कोशिश की but found themselves hit by blows लेकिन पाया कि उन्हें तो घूसे पड़ रहे हैं। ब्लोज का मतलब घूसा लग जाना। That seem to come from nowhere और वो कहीं से भी आते हुए दिखाई नहीं दे रहे थे कि कहाँ से कौन सा घूसा आया, पता नहीं चलता था। इन द एंड अंत में इन द एंड अंत में Jeffers was knocked unconscious Jeffer को मार मार कर अनकॉन्शियस बेहोश कर दिया गया। As he made a last attempt जब उसने लास्ट टाइम कोशिश की अटेम्प्ट ट्राई किया to hold on the unseen scientist उस ना दिखने वाले वैज्ञानिक को पकड़ने में। There were nervous excited cries of hold him केवल घबराई हुई और एक्साइटेड क्राइज थी। लोग चिल्ला रहे थे होल्ड हिम उसे पकड़ लो। But this was easier said than done लेकिन ये कहना आसान था करने की तुलना में। Griffin had shaken himself free Griffin ने अपने आप को आज़ाद कर लिया था एंड नो वन न्यू और कोई नहीं जानता था where to lay hands on him उसे पकड़ने के लिए कहाँ हाथ रखें, उसके हाथ कहाँ हैं, उसका पैर कहाँ है, कहाँ से पकड़ें उसको, तो ये कोई नहीं जानता था। स्टूडेंट ये चैप्टर footprints without feet यहीं फिनिश होता है। आई होप आपको कम समय में ये पूरा लेसन हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ समझ में आया होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पर हैं और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. मिलते हैं जल्दी ही एक नई वीडियो के साथ। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप अपने सिलेबस से रिलेटेड और भी वीडियोस को देखकर स्टडी कर सकते हैं। Thank you so much.